I greet every one of you in the name of Jesus Christ, I welcome everyone for this program, I want to thank God that God has given this opportunity to watch this program, मैं परमेश्वर का धन्यवाद देताओं किसने हमें ये मौका दिया कि हम ये प्रोग्राम देख सके, मेरी प्यारे लोगों, ये प्रोग्राम आपके घर में आ रहा है, हम परमेश्वर के वचन से बाते कर रहे हैं, और आपको इसके बारे में जानना होगा, आपको इसके बारे में अंजान नहीं रहना है, क्योंकि क्या होता है, बहुत से लोगों वो अंजान होते हैं, बाइबल कहती है, एफीशियो अधिया 4 वचन 18 में इस तरह कहती है, जबक्यों उनकी समझ अंधकार हो गई है, बिए अलिएनेट फ्रॉम अधियो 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 और वो परमेश्वर के जीवन से दूर हो गए हैं, जो कि उनके अंदर में जो अग्यान है उसके कारण, और उनके रिदे के अंधकार होने के कारण, मेरे प्यारी लोगों आपने प्रभुवचन सुना रहा, मैं आपको बताना चाहता हूं, जबक्यों उनकी समझ अंधकार हो चुकी है, वो तो परमेश्वर के जीवन से दूर हो गए हैं, वो तो परमेश्वर के जीवन से दूर हो चुके हैं, उनमें कोई समझ नहीं है, और उनके अंदर जो अग्यान है उसके कारण और उनके दिल के कठोरता के कारण उनके खुद के दिल के बलवा करने वाले कामों के कारण वो तो परमेश्वर से दूर चले गए हैं वो अपने जीवन में बहुत दूर चले गए हैं, भटक गए हैं वो अभी एक वकील है मैंने कई बार उन से कहा मेरे भाई ये जीवन तो बस केवल कुछ समय का ही जीवन है बस कुछ साल का है एक दिन हम सब कुछ छोड़ देंगे और हम चले जाएंगे आप कहां पर जाएंगे ये जानना बहुत ही महतोपुर्ण है ईशू पर विश्वास कीजिए वो आपके लिए मर चुका है आपने जो कुछ भी बुराई कि उसके लिए उसने पहले से इदाम चुका दिया है आपने जो कुछ भी बुरा किया है उसके लिए दंड उसने पहले से इपने उपर उठा लिया है कि आपको उद्धार दे सके और इसलिए कि आपको दंड उठाना ना पड़े और आपको सदा के लिए जीवित रहना है जीवन नाश नहो इस प्रभू को ले ले ये विश्वास करें कि ईश्व ने पहले ही आपके लिए दाम चुगा दिया है और आप सदा के लिए जीवित रहेंगे आप जो कुछ भी करते हैं मैं वो कहता है मैं जो हूँ सो हूँ मेरा पिता ऐसा है मेरे पिता के पिता ऐसे थे और मेरे पिता जी के पिता जी के पिता जी के पिता जी ऐसे थे वो सब ऐसे ऐसे करते आएए और यहले मैं भी बिल्कुल वैसे ही करता हूँ मैं बिल्कुल वैसे ही करूँगा ना मैं इधर बदलूँगा ना मैं उधर बदलूँगा और मैं जीवन जीऊँगा बिल्कुल उन्ही के जैसे और उन्ही के जैसे मर जाऊँगा मुझे बहुत ही बुरा लगा मैंने फिर से उनसे कहा उस समय आप सचेत नहीं होंगे लेकिन अभी आप सचेत हैं अब ये सब कुछ बाइबल में लिखा है 2000 साल पहली ये लिखा गया है आप जागरत नहीं चें आपने ये ये नहीं किया लेकिन मैंने इसे पढ़ा है लोग इसे संसार में बढ़ रहे हैं लोग सच्चाई को समझ रहे हैं अभी आप पढ़े लिखे वेक्टी हैं और आप खुद पढ़ सकते हैं आप इस किताब को ले पढ़े कि यहां पर क्या लिखा है ये कानून के किताब के जैसे है आप कोट में कानून के किताब से कहते हैं और आप कह रहे हैं कि इस इस नियम के अनुसार इस इस कानून के अनुसार ये किताब उससे बढ़ कर है और आप इसे पढ़िए फिर इसे समझ लीजिए अपने मन को बदल दीजिए इस वचन के अनुसार अपने मन को बदल दीजिए तो फिर आप सदा के लिए जीवित रहेंगे येशु कहता है पश्चताप करो पश्चताप का मतलब है अपने मन को बदल दे अपने मन को बदल दे सच्चाई को जान ले और सदा के लिए जीवित रहे जानते इसका जवाब क्या है आप मुझे बदलने की कोशिश कर रहे हैं और मेरे खुद के छोटे भाईये उन्होंने कहा आप मुझे बदलने की कोशिश कर रहे है मैं आपके विरुध में केस कर दूँगा 100 लाक रुपे आपको क्योंकि मुझे convert करने के कोशिश कर रहे है मैं तुम्हें जेल में डाल दूँगा कहा क्या आप ये जानते हैं मैं उन पर हस पड़ा ये उनका मन है ये ऐसा क्यों है क्यों उनके अंदर जो अज्ञानता है उसके कारण क्योंकि वो सच्चाई को जानना नहीं चाहते है अपने दिल को वो कठोर करके बैठे है उन्होंने अपने दिल को कठोर कर दिया उन्होंने सच्चाई के विरुद में बलवा किया मैंने उन्हें वैसी छोड़ दिया वो तो परमेश्वर से दूर होकर अपना जीवन जी रहे हैं और फिर एक दिन आएगा वो अपने शरीर को छोड़ के जाएंगे और वो उस जगह पर जाएंगे जहां पर सभी लोग जाती हैं अपने जीवन को वो खो देंगे मैं उन्हें खोना नहीं चाहता हूँ मैंने रोकर परमेश्वर से प्रात्ना की प्रभु ईश्यू ये मेरे छोटे भाई हैं इसे विश्वास करना चाहिए इस पर दया करो प्रभु इसके लिए कुछ करो प्रभु कि ये बदल जाएं और बहुत साल बीज गए वो बहुत ही कठोर है उनके तीन चार बच्चे भी है और सभी बच्चें बिलकुल ऐसे ही है अभी अभी सभी बच्चें वो ईश्यू पर विश्वास करते हैं उन्होंने ईश्यू को स्वीकार किया दो या तीन बच्चों की शादी भी होगे हैं और उनके विश्वास के अनुसार हुआ वो आनंद उठा रहे हैं और अब वो कहते हैं वो नहीं जानते कि अब क्या करें देखे परमेश्वन पहले क्या किया उसके बच्चों को छू लिया उसकी बच्चों को उधार दिया वो अपने जीवन का आनन्द उठा रहे है और वो देख रहे है और धीरे धीरे उनका दिल बदल रहा है उनसे क्या लाब मिलेगा अगर किसी वेक्टी को एक विश्वास से दुसरे विश्वास में लेकर आएंगे तो क्या मिलेगा आपको कौन सा लाब मिल सकता है नहीं लेकिन हम जो ईश्व के बारे में कहते हैं अगर आपके पास ईश्व है तो आपके पास जीवन है अगर ईश्व नहीं है, तो जीवन नहीं है, अगर ईश्व है, तो जीवन क्यों है, हर एक वेक्ट, उन पर मृत्यव दंड है, वो मृत्यव दंड, वो तो ईश्व मसी ने अपने उपर उठा लिया है, अगर आप ये विश्वास करें, कि मेरे मृत्यव दंड को ईश्व ने ले लिया है, और इसलिए अब मुझे उसे चुकाने की कोई जरूरत नहीं है, आप कहें ईश्व धन्यवाद, धन्यवाद ईश्व, और फिर क्या होता है, हम मरेंगे नहीं, क्योंकि मेरे मृत्यव दंड को मिटा दिया गया है, मृत्यव दंड को दूर कर दिया गया है, ईश्व में और केवल ईश्व में ही, और इसलिए हम कहते हैं, अगर आपके पास ईश्व, अगर ईश्व पर विश्वास करते हैं, तो आप जीवित रहेंगे, आप अनंत जीव मेरे प्यारी लोगों आपको प्रव ईश्व मसी को जानना ही होगा, आपको जानना होगा वो कौन है, प्यारी लोगों, जीवन, ये एक व्यक्ति का नाम है, उसका नाम ईश्व मसी है, ईश्व मसी ही जीवन है, यह ना चौधा छे कहता है, मैं ही एक मात्र मार्ग हूँ मैं ही सत्य हूँ और एक मात्र जीवन हूँ मेरे बिना कोई भी पिता के पास नहीं आ सकता है मैं बहुत से मार्गों में से एक नहीं लेकिन मैं ही एक मात्र मार्ग हूँ एक मार्ग नहीं यह कहता है एक मात्र मार्ग जो भे पिता के पास में आना चाहता है उन्हें ईशु के द्वारा जाना है यही एक मात्र मार्ग है उसने कहा मैं सच्चाई हूँ अगर किसी को सच्चाई जाननी है ईशु मसीह एक मात्र सच्चाई है एक सच्चाई नहीं है एक मात्र सच्चाई है अगर आप सच्चाई को धून रहे हैं तो वो सच्चाई प्रभू येशु मसीह में है और वो कहता मैं एक मात्र जीवन हूं एक मात्र जीवन एक जीवन नहीं अगर कोई जीवन पाना चाहता है येशु मसीही जीवन है वो तो बहतायत का जीवन है वो सदा के लिए जीवित रहता है वो अनंतकाल से अनंतकाल तक जीवित रहता है प्रकाशित वाक्या धियाई दो वचन आठ ये कहता है कि पहला और जो अंते में वो ये कहता है जो मर गया था और जीवित हो गया है गौर से सुनिए वो कहता है मै ही आदी हूँ और मै ही अंत हूँ और मुर्दों मेंसे जी उठने में पहलो आ उठा हूँ इस तरे से कहता है मैं ही अलफा और ओमेगा हूँ मैं ही आदी और अंत हूँ जो था जो है और जो आने वाला है सरवशक्ति मान पर मिश्वर वचन सत्रह और जब मैंने उसे देखा तो मैं मरासा उसके चर्णों पर गिर गया लेकिन उसने अपना दाहिना हाथ मुझ पर रखते हुए ये कहा भहभीत ना हो मैं ही पहला हूँ और मैं ही अंतिम हूँ I am he who lives and was dead देखी यहां पर क्या कहता है मैं ही जीवित हूँ मैं वही अलफा हूँ और मैं ही ओमेगा हूँ मैं पहला हूँ और मैं अंतिम हूँ मैं आदी हूँ और मैं अंत हूँ मैं था मैं हूँ और मैं रहूंगा मेरे प्यारी लोगो पहला और अंतिम आदी और अंत ये कौन है? येशु मसी क्या आप ये जानते हैं? ये सच में जानना कितना दोड़ा है प्रभु येशु मसी को आप जान ले ये संसार में सबसे बड़ी बुद्धी होगी संसार में सबसे बड़ा ज्यान होगा आप सदा के लिए जीवित रहेंगे आप मरेंगे नहीं मैंने एक बार सुना था कि एक मनुष्य को हॉस्पिटल में अद्मिट किया गया वो लगभग 78 वर्ष के थे वो मरना नहीं चाहते थे वो जीना चाहते थे 78 साल की उम्र थी और वो तुम रित्व से डर गए थे वो हॉस्पिटल में थे और उन्होंने पैसा दिया 99 लाक रुपे उन्होंने दिये ये तो हॉस्पिटल का बिल था 99 लाक रुपे बिल और फिर भी वो मर गए उन्होंने उनकी जान के लिए इतना पैसा दिया लेकिन उसे नहीं बचा पाए वो मर गया है उन्होंने अपनी अच्छी कोशिश के लिए उन्होंने किसी बात की चिंता नहीं कि जो भी था सब दे दिया इतना पैसा दिया क्योंकि वो मरने से डरती थे क्यों उस व्यक्ति को मरने से डरने की जरूरत है इसके पीछे कारण क्या है वो जानते थे और आज ऐसे बहुत से लोग है जिस पल मृतिव आती है तो वो डर जाती है वो बचने के लिए कहीं जाकर छिप जाना चाहते है इसका कारण क्या है कारण यही है क्योंकि जिस पल वो इस शरीर को छोड़ के चले जाते हैं तो वो सताव में चले जाते हैं वो सताव वो तो वहाँ पर आग में होते हैं सदा और सदा के लिए होते हैं उसे मृत्यू कहते हैं और ये मृत्यू कैसे हमें उसके लिए दाम चुका ना है चुरू से उसके उपर मृत्व दंड की आग्या थी और जब वो जनमा उसी समय उसके अंदर में पाप था और जब वो मरेंगे तब ही उने मृत्व दंड मिलेगा और वो मृत्व दंड तो आग में सदा सदा के लिए ऐसे सताय जाना है इससे कैसे बचे? और इसलिए इश्वव है और इसलिए इश्वव को जानना है इश्वव को समझना है और मेरे बदले इस प्रत्वी पर कि हर एक मनुश्य के बदले में उसने गाब तुका आया और वह क्रूस पर मर गया उसने अपने लहू को बहाया आपको उसे जानना ही होगा वो कोई सामाने मनुष्य नहीं है प्रभु ये शुमसी को जानना ये तो आपके खुद के जीवन के लिए है और यहां तक कि जब आप लाखों डॉलर दे दे हैं आप अपने जीवन को बचा नहीं सकते हैं आपका जीवन बहुत ही बहमुल्य है और इसलिए परमेश्वर स्वेम ब्यक्तिगत रूप में आता है और उसने इसका दाम चुकाया है परमेश्वर स्वेम नीचे आया और उसने दाम चुकाया वो हमसे इतना प्रेम करता है यह बहुत ही महतोपुल्ण है यह जानना बहुत ही महतोपुल्ण इसकार इसलिए बाइबल कहती है अगर आपके पास ईशु रहते तो आपके पास जीवन है रभु ईशु मसी को जानना यही तो अनंत जीवन है मेरे प्यारी लोगों आप अपने जीवन के साथ क्या करने वाले है क्या आप असे संसार में जी कर आश और आराम करके संसार का आनंद उठाना चाहते हैं मैं आपके एक छोटी सी घटना बताता हूं सामाने रूप में बहुत कोछ ऐसे आप नहीं बताता हूं क्योंकि क्योंकि इससे मनुष्य की मदद नहीं होगी जब मैं यह कहता हूँ कि देखो यह तो महान मनुष्य है मैं कोई महान मनुष्य नहीं हूँ नहीं एक आपके जैसे ही सामाने मनुष्य होगी हमें मनुष्य को नहीं जानना है आपको उसे जानना है जो कि आपके लिए मरा जिसने अपना जीवन आपके लिए दे दिया जिसने आपसे प्रेम किया और वही है जो अपने हाथों में श्वास लिये हुए है परमेशर आपको थामे हुए आपका जीवन उसके हाथों में है आपको उसे जानना है परमेश्व जीवन को थामे है श्वास को थामे है देखे दानियल पांच तेईस में कहता है और यहाँ पर राजा के बारे में कहता है तुने खुद को स्वर्ग के परमेश्वर के विरुद में उचा उठाया है और वो उसके घर के पात्र तेरी सामने लेकर आई है और वो कहता है के तुने तेरी पत्नी ने तेरी अधिपतियों ने और तेरी दास-दासियों ने दाखमदू उस कटूर में उन बरतनू में पिया है इस तरह से वो उनसे कहता है and you have praised the gods of silver and gold, bronze and iron, wood and stone which do not see or hear or know and the god who holds your breath in his hand and owns all your ways you have not glorified you see what is that sentence देखिये क्या कहता है you have glorified all gods which you have made gold, silver, bronze, iron, wood, all mind you are glorified and praises all these things but you did not glorify God you did not glorify God he holds your breath in his hands and your ways और वो कहता है कि तूने सोने से, चांदी से और बहुत सी चीज़ों से जो इश्वर को बनाया है लकडी से जो इश्वर को बनाया है उसकी उपासना करता है लेकिन जिस परमेश्वर ने तेरे श्वास को अपने हातों में रखा है उसकी तू उपासना नहीं करता है देखे परमेश्वर जो आपके श्वास को थामे हुए है मेरी श्वास को थामे है ये परमेश्वर के हातों में है मेरे मार्ग जो है ये तो उसके हातों में है और आप उसके बारे में कुछ भी नहीं सोचते है आपने उसका इंकार किया है मेरे भाईयों गौर से सुनिये वो कहता है किसी भी पल वो से तोड़ कर ले लेगा हम इस बात को नहीं समझते हैं आप इसके बारे में नहीं जानेंगे योहना अध्या 10 वचन 18 कहता है को ये से मुझसे छीन नहीं सकता लेकिन मैं खुद इससे देता हूँ क्योंकि मेरे पास मैं अधिकार है कि मैं इससे दे दूँ और मैं खुद इससे ले लो वचन 17 में देखिया है देखे परमेश्वर मुझसे प्रेम करता है इसलिए उसने मुझे अधिकार दिया है कि मैं अपने प्रांड को दे दूँ और इससे फिर से ले लूँ येशु मसी में उसके पास में ये अधिकार है सामर्थ है कि वो जीवन को दे और जीवन को ले ले कि अपने जीवन को दे अपने प्रांड को दे और ले ले और ये तो सब उसके हातों में हैं प्रभु येशु मसी को जान ले प्रभु येशु मसी को जानना जीवन है क्योंकि वो सवय हम जीवन है ये जो है ये तो चंगाई और संपनता के बारे में क्यों नहीं कहते हैं इन बातों के बारे में कुछ नहीं कहते हैं जिस पर आप येशु मसी को जानते हैं और उसे स्वीकार कर लेते हैं वो तो स्वयम भस्म करने वाली आग है और वही तो स्वयम पूरे जगत की जोती है जिस पर आप उसे स्वीकार करते हैं तो सारा जो अंधकार है वो तो गायब हो जाएगा जिस पर आप उसे स्वीकार करते हैं हर एक अंचाही बातें जो है वो तैसे जल जाएगी खत्म हो जाएगी कोई शैतान नहीं कोई बीमारी नहीं कोई रोग नहीं कोई सताव नहीं कोई तकलेश नहीं और वो सब को जल जाएंगे भसम होगे वो आपके पास में नहीं आप आएंगे क्योंकि आपने ईशु को स्विकार किया है क्योंकि आप ईशु को जानते हैं आपने उसे स्विकार किया है बाइबल कहती है जिस पल आप ईशु को स्विकार करते हैं आप उससे ये कह सकते हैं पहला यहना धिया चार वचन चार ही बाल को तुम पर मेशवर से हो और तुम ने उस पर उन पर जैपाई है क्योंकि जो तुम है वो तो जो संसार में उससे भी बड़ा है ये क्या है जिस पल आप ईशु को स्विकार करते हैं ईशु आप में आ जाता है वो आकर आप में वास करता है वो जो आप में रहता है वो तो सच में महान और महान और बहुत ही महान है जो संसार में उससे भी परमिश और बड़ा है क्या आप ये जानते हैं? क्या आप प्रभु येश्व मसी को जानते हैं? क्या आप उसे जानते हैं? अगर आज तक आप उसे नहीं जानते हैं तो आज के दिन आप निर्ने ले प्रभु येश्व मसी मैं तुझे जानना चाहता हूँ मैं जानना चाहता हूँ कि तू कौन है मैं जानना चाहता हूँ कि तू किस तरह का व्यक्टी है आप निरने ले आप वचन ले और इसे पढ़ते जाएं आप यहां से धूनते जाएं आप खुद इसे धून ले और वो खुद अपने आपको आप पर प्रकट करेगा और फिर आप उसके पास में जाकर करेगा आप अपने आप उसके सामने जाकर दंडवत कीजी और उसके आरादना कीजी और उसे धनिवाद दीजी आप उससे प्रेम कीजी और कि जरूरी नहीं कि कोई आप से ये सब कुछ कहे अपने आप ही आप अपने जीवन का आनन्द उठाने लगेंगे आप आनन्द पाएंगे आप महान आनन्द पाएंगे ये तो संसार के सभी लोगों के लिए है आज के दिन उद्धारक जन्मा है और वो तो प्रभु ईशु मसी है वो तो स्वेह्म परमिश्वर है मेरे प्रिये लोगों आप उसे जान ले उसे जान ले अगर आप ईशु को नहीं जानते हैं तो आपके पास बुद्धी नहीं है आपके पास ज्ञान नहीं है आपने जो भी ज्ञान कमाया है वो तो केवल कुछ समय रहने वाला ज्ञान है यह आप ईश्व मसी को जानते हैं आप उसके नाम को पुकारे वो आएगा उसने कहा जब तुम मुझे पुकारोगे तुम मैं तुम्हें उत्तर दूँगा और तुम्हें महान और सामर्थी बातें दिखाऊंगा यह में आध्या 33 वचन तीम में से पढ़ती हैं तुम मुझे पुकारो और मैं तुम्हें उत्तर दूँगा और तुम्हें महान और सामर्थी बातें दिखाऊंगा जिससे तुम नहीं जानते हो देखे कितनी महान बात है मेरे प्यारे लोगों प्रभु येश्व मसी को जान ले वो आपका जीवन है आए प्रात्ना करें अनुगर कारी सवर्गी पिता बहुत बहुत धनिवाद हमें ये मौका देने के लिए कि इन प्यारे लोगों से बाचीत कर सकें इस मीडिया के माध्यम से ये तो तेरा अनुगर है परमेश्शन ना कि ये उध्धार पाना चाहते लिए ये अनंत जीवन पाना चाहते हैं इन्हे अनंत जीवन पाना ही होगा ये सदा के लिए जीवित रहेंगे और इसलिए पिता तुने हमें ये मौका दिया है कि हम इन प्यारे लोगों से बातचीत कर सके परमेश्र पिता तु तो इस आवाज को सुनने वाले हर एक व्यक्ति को जानता है ये तो तिरे विशेश लोग हैं पिता पिता हम प्रात्ना करते हैं प्रभु ईश्यू के नाम में कि इनकी जो भी ज़रूरत है सिर से लेकर पैर तक ये चंगे हो जाएं अपने प्राण में ये चंगे हो जाएं अपनी आत्मा में ये जाने के तु कौन है तु कौन है ये जानने के द्वारा ये आशिशित होंगे अनंत जीवन पाएंगे और सदा के लिए जीवित रहेंगे पिता यीशु के नाम में प्रात्ना करते हैं आमेन